नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से four tucks blouse cutting and stitching. तो यहाँ पे देखिए हमारा एक कपड़ा है, वो डिजाइन का कपड़ा है, इस तरीके से डिजाइन बनी हुई है। यहाँ पे देखिए ये पीछे का है, यहाँ पे छोटा गला है, वो आगे का है। तो इसमें यहाँ पे सिलाई लगी हुई है, सिलाई को निकाल लेंगे। और यहाँ पे बाजू है और एक बाजू ये है। तो देखिए सबसे पहले हमें अस्तर की कटिंग करनी है। अस्तर को हमने डबल करके रखा है इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। जैसे हमारी चेस्ट है यहाँ पे 40, तो 20 इंच पे ये निशान लगा लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पे गुंजाइश लेनी है, तो 4 इंच लेंगे हम यहाँ पे गुंजाइश। अब यहाँ पे हमें कपड़े की लंबाई देखनी है। तो देखिए हमारी जो पीछे की लंबाई है वो 15 इंच है, तो हम यहाँ पे कपड़े की लंबाई लेंगे 16 इंच। तो सबसे पहले तो हमें आगे और पीछे के दोनों पल्लर निकालने हैं। अब हमें एक इसको ऐसे करके छोटा बड़ा करना है। यहाँ पे कितनी लंबाई है हमारी 16, यानी 15 इंच का तैयार चाहिए। 2 इंच हम आगे का पल्लर बड़ा लेंगे इस तरीके से। अब इसको देखिए हमें ऐसे करके डबल करना है। अब देखिए पीछे का गला हमारा डीप है, तो यहाँ पे हम शोल्डर लेंगे 6 इंच। आगे का हमारा छोटा गला है, जो पैटर्न बना हुआ है ना उसमें आगे का गला छोटा है, तो मैं बताती चलूँगी आपको किस किस तरीके से कटिंग करना है। तो हमने शोल्डर 6 इंच लिया है, आरुमल 6 इंच, और यहाँ पे देखिए गोलाई। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे आरुमल का कटिंग करना है। अब यहाँ पे हमें शोल्डर को अलग करके दोनों को अलग करना है। अब ये हमारा आगे का है और ये हमारा पीछे का है। आगे की साइड देखिए हमें यहाँ पे आधा इंच कटिंग करना है कि झोल ना आए। यहाँ पे लेंगे हम गले की चौड़ाई 2.5 इंच, गले की लंबाई लेंगे 6 इंच।
और यहाँ पे हमें चौकुटा निशान बनाना है। उसके बाद यहाँ से गोलाई। अब देखिए यहाँ पे हमें आधा इंच कटिंग करना है। यहाँ से इस तरीके से आधा इंच कटिंग करेंगे और ढाई इंच की हमने गले की चौड़ाई ली है और यहाँ पे छः इंच गले की लंबाई ली है। इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे। अब हमें यहाँ पे लगाना है टक्स का निशान। तो देखिए हम यहाँ पे दस इंच पे लगाएंगे टक्स का निशान और इसकी लंबाई जैसे हमें पंद्रह इंच की रखनी है। देखिए यहाँ पे तो एक इंच हम बढ़ा के लेंगे और एक इंच लेंगे हम प्लेट के लिए। तो हमने दो इंच ज़्यादा लिया है कपड़ा और बाकी जो कपड़ा ज़्यादा है उसको काट लेंगे। अब अपना जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। तो जैसे हमारा दस इंच है फिटिंग का कपड़ा, ये निकाला हमने। अब दस इंच का आधा करेंगे। अगर आप इस तरीके से निशान लगाएं तो इस तरीके से लगा ले। देखिए जो फिटिंग का निशान है ना, वहीं पे हम ये निशान लगाएंगे। इस तरीके से हमने सिलाई का जो कपड़ा है वो अलग से छोड़ा है और फिटिंग का जो निशान है वहाँ तक हम इसको ऐसे ले जाएंगे। तो यहाँ पे हम प्लेट का निशान लगाएंगे, देखिए बीच में इस तरीके से। एक निशान हमें यहाँ पे लगाना है और एक निशान दो इंच की दूरी छोड़ के यहाँ पे, दो दो इंच की दूरी छोड़नी है हमें। ये कपड़ा सिल्की है इस तरीके से। अब हमें कैंची के कट लगाने हैं। अब हमारा जो भी कपड़ा है तो ये हमारा आगे का है, तो इस तरीके से हमें जो हमारा ये गले का शेप है ना उसी के बराबर हमें ऐसे रखना है। तो यहाँ पे देखिए हमने आगे का पार्ट काट लिया है। तो यहाँ पे हम पहले पूरे पे सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ से हमें अपना पीछे का पल्ला निकालना है, जो पीछे की ये डिजाइन है। तो यहाँ पे हमारा ये पीछे का आ गया। अब देखिए इसका जो गला है इसी डिजाइन में हमें गले को बनाना है, तो वो मैं आपको स्टिचिंग में बताऊंगी किस तरीके से बनाना है।
अब हमें बाजू निकालनी है, इसको ऐसे डबल करेंगे। पहले हम इसकी जो चौड़ाई है वो देखें। यहाँ पे हमारे कपड़े की चौड़ाई है 18 इंच। इसको हमें ऐसे करना है डबल। और यहाँ पे डिजाइन है वो है 17 इंच, तो हम 18 इंच पे ये निशान लगाएंगे। और यहाँ पे लेंगे हम 4 इंच। इसको ऊपर की साइड हमें ऐसे लेके जाना है। अब इसको भी हमें ऐसे ही डबल करना है। अब देखिए यहाँ पे हमें ये बीच का जो डिजाइन है उसको ऐसे डबल कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए कपड़ा कम है, तो इसके लिए हमें जोड़ लगाना पड़ेगा। जैसा ये डिजाइन है उसी के हिसाब से हमें कटिंग करना है। यहाँ पे भी हमें इसे बराबर करना है, छोटा बड़ा हो रहा है ना, जैसा ये कपड़ा है उसी के हिसाब से हमें बाजू को निकालना है। तो यहाँ पे जो कम है तो इसमें हम दूसरा कपड़ा लगाएंगे। तो यहाँ पे हम ये जो कटिंग का कपड़ा बचा हुआ है इसी को लगा लेंगे। अगर आप इसमें अस्तर लगाना चाहें तो अस्तर भी लगा सकते हैं। तो अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताती हूँ, वो भी आसान और सरल तरीके से।
अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम अस्तर और कपड़े के ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे हमने अच्छे से कपड़े को रख लिया है और ये कपड़ा सिल्की है, तो यहाँ पे पहले हम अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए हमने बीच में भी सिलाई लगा ली है। अब अस्तर के बराबर हम कटिंग कर लेंगे। अब ये हमारा जो प्लेटों का निशान है, तो सबसे पहले हम ये प्लेटें डालेंगे। देखिए ये निशान बने हुए हैं।
अब देखिए हमने यहाँ पे तीन प्लेट डाल ली। अब जैसे आप यहाँ से काट लें बीच में से, फिर आप चाहें तो यहाँ पे एक प्लेट इस तरीके से और डाल सकते हैं, तो ये आगे का हुक्का हो जाएगा। और हम बना रहे हैं पीछे का हुक्का। तो 4 टक्स ब्लाउज में अब अगर आप पीछे का हुक्का बनाना चाहें तो पीछे का भी बना सकते हैं, आगे का भी बना सकते हैं, तरीका यही रहेगा। अब हमें इसमें गले में पट्टी लगानी है, नीचे की साइड पट्टी लगानी है। मतलब कस्टमर का ब्लाउज है और उसका अस्तर है वो सिल्की है, उसे एक अस्तर और लाना चाहिए था इसमें सूती, तो ये रुएं नहीं निकलते। ये कपड़े में रुएं बहुत ज़्यादा निकल रहे हैं, तो जब भी नेट का कपड़ा हो तो उसमें एक सूती अस्तर लगाना ज़रूरी है। अब यहाँ पे हम इसको तिरछा करेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पे हम डेढ़ डेढ़ इंच की पट्टी लेंगे चौड़ाई में। अब इनको हम जोड़ेंगे, इस तरीके से जोड़ लेंगे। अब यहाँ पे देखिए हम ऐसे बराबर कर लेंगे। अब यहाँ पे हम गले के ऊपर पट्टी को रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। पट्टी के ऊपर सिलाई लगाएंगे। अब अंदर का कपड़ा है वो काटेंगे। अब यहाँ पे हमने अंदर का कपड़ा भी काट लिया है। अब नीचे की साइड पट्टी लगा लेंगे। यहाँ पे हम बराबर कर लेंगे।
देखिए यहाँ पे हमने नीचे की साइड भी पट्टी लगा ली। अब आगे का पल्लर हमारा तैयार है। अब हम पीछे का पल्लर तैयार करेंगे। तो देखिए पीछे की साइड हम जैसे हुक वाला बनाना चाहें तो हुक वाला भी बना सकते हैं, यहाँ से भी कटिंग करके हुक लगा सकते हैं। बाकी सब सरल है। अब हमें इसमें कुछ नहीं करना है, बस पीछे का पल्लर जोड़ना है। तो पीछे का पल्लर है वो डिजाइन का है। तो देखिए इस तरीके का ये डिजाइन है। तो यहाँ पे हम किनारे पे सिलाई लगा लेंगे पूरे पे। पिन लगा लिए, ये सिल्की कपड़ा है इसलिए। अब देखिए यहाँ पे हम पिन को निकाल लेंगे। अब देखिए यहाँ पे मैंने पूरे पे सिलाई लगा ली। अब पीछे की साइड हम प्लेट डाल लेंगे और इसमें हुक वाली और काज वाली पट्टी लगानी है।
अब देखिए यहाँ पे हमारी एक कांच वाली हुक वाली पट्टी लग गई है। अब हमें आगे के पल्लर में इसको जोड़ना है। अब यहाँ पे हमने आरोल में जोड़ लिया है। अब हम इसमें बाजू जोड़ेंगे, फिर लगा लेंगे हम इसमें सिलाई फिटिंग की। अब देखिए बाजू जोड़ने से पहले हम इसको नाप लेंगे इस तरीके से। यहाँ पे बराबर आ रही है। अब इसको लगा लेंगे। हम देखिए हमने यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा ली, एक सिंपल सी सिलाई लगाई है, बाद में हम नापेंगे। तो यहाँ पे जो पीछे का कपड़ा ज़्यादा है ना, उसको हम ऐसे करके इस पे तुरपाई कर लेंगे या सिलाई लगा लेंगे ऐसे करके।
अब देखिए यहाँ पे हमने पूरे पे सिलाई लगा ली, नीचे की साइड भी सिलाई लगा ली, फिटिंग की भी सिलाई लगा ली। इस तरीके से बन के तैयार है। अब हमें गले पे बस तुरपाई करनी है। बहुत बड़ा ब्लाउज है, पीछे की साइड लगाएंगे इसमें डोरी। अब यहाँ पे हमारी ये बाजू है और गले पे हम कर लेंगे अंदर की साइड तुरपाई, तुरपाई ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो जैसे मैंने आपको बताया, जैसे मैंने पीछे का बनाया है उसी तरीके से आप इसको आगे का भी बना सकते हैं। पीछे का जैसे मैंने यहाँ पे कट कर लिया है तो आप पीछे का कट मत करें, आगे का कटिंग कर लें। यहाँ से बीच में से एक प्लेट और डाल दें तो ये आगे का हुक्का बन जाएगा। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ सीखना है या पूछना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी सारी कमेंटें पढ़ती हूँ। जो भी आप लोग बोलते हैं मैं वही सिखाने की कोशिश करती हूँ। और जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।